नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव एडुसैट लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप सभी के लिए योग विषय पर एक विशेष श्रृंखला चल रही है, जिसके अंतर्गत अभी तक हमने आप सभी के लिए कई लेक्चर्स आयोजित किए हैं और हम उम्मीद करते हैं जितने भी लेक्चर्स आपके लिए आयोजित किए गए और यूट्यूब पर उन्हें अपलोड किया गया, आप ज़रूर उन लेक्चर्स को देख रहे होंगे और मन में जिज्ञासा भी उत्पन्न हो रही होगी। तो मित्रों, बताना चाहेंगे कि आप अपनी प्रतिक्रिया इन लेक्चर्स के संबंधित हमारे साथ साझा कर सकते हैं और कोई भी प्रश्न अगर हो आपके मन में तो ज़रूर पूछ सकते हैं। फिलहाल हम आप सभी को बताना चाहेंगे कि इस श्रृंखला को हम आगे बढ़ा रहे हैं और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे दस उपनिषदों के बारे में। हम कोशिश करेंगे कि कुछ उपनिषद हम आज के इस व्याख्यान में सम्मिलित कर पाएँ और बचे हुए उपनिषदों के बारे में हम अपने कल के लेक्चर में ज़रूर सम्मिलित करेंगे। तो मित्रों, बताना चाहेंगे कि हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार योग के बारे में विशेष व्याख्यान दिया गया है, चर्चा की गई है इन उपनिषदों में। तो इस पर हम विशेष टिप्पणी करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त करेंगे और बताना चाहेंगे कि इस खास सेशन के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है doctor Satendra Dutt Amoli ji. Doctor Satendra Dutt Amoli ji assistant professor हैं गुरुकुल महाविद्यालय हरिद्वार में और हम यही चाहेंगे कि आज इनके माध्यम से हम एक बार फिर से लाभान्वित हों और योग के विभिन्न गुणों को सीखें, समझें जो उपनिषदों में सम्मिलित हैं, शामिल हैं। तो हम तहे दिल से स्वागत करना चाहेंगे Dr. Satendra Dutt Amoli जी का। अमोली जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद मैम। साथियों, स्वागत है आपका आज के इस लेक्चर में। आज हम चर्चा करेंगे उपनिषदों की। उपनिषदों में योग की योग का क्या वर्णन मिलता है, किस प्रकार वर्णन मिलता है और उसकी व्यवहारिकता क्या है, उपनिषदों की व्यवहारिकता क्या है, क्यों उपनिषदों की रचना की गई और उपनिषदों का जो ज्ञान है वो वर्तमान समय में कितना प्रासंगिक है, इस इन सभी विषयों को लेकर आज हम चर्चा करेंगे। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं उपनिषद का स्रोत क्या है, कहाँ से उपनिषद आए हैं, आखिर ये वैदिक काल क्या था और वैदिक काल में क्या-क्या साहित्य हमें मिलता है। तो सबसे पहले हम जानते हैं वैदिक साहित्य पर। वैदिक साहित्य में सबसे पहले हम चर्चा करते हैं वेदों की। चार प्रकार मिलते हैं वेदों के, चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ऋग्वेद <clears throat> यहाँ स्तुतियाँ हैं ईश्वर की, अलग-अलग देवताओं की, जिनमें प्रमुख रूप से इंद्र है, अग्नि है, वरुण है, इन देवताओं की स्तुतियाँ हैं, स्वस्तिवाचन वगैरह इसमें हमें मिलता है। यजुर्वेद में यज्ञों की अनुष्ठान विधियां हैं, किस प्रकार यज्ञों का अनुष्ठान किया जाता है, किस यज्ञ को करने से क्या लाभ मिलता है, किस यज्ञ का क्या महत्व है, इन सब की चर्चाएं यजुर्वेद में की गई हैं। सामवेद में स्तुतियां हैं, गायन शैली में हैं, साम गायन जिसे हम कहते हैं, ये गायन परंपरा है वैदिक काल से जो चलती हुई आ रही है। अथर्ववेद में जादू टोना, आयुर्वेद, हम बात करते हैं अगर आयुर्वेद की तो आयुर्वेद का सबसे प्रथम उदाहरण हमें अथर्ववेद में मिलता है। और अथर्ववेद में औषधियाँ हैं, सामान्य परंपराओं में किस तरह से उन औषधियों का उपयोग किया जाता था, इन सब पर चर्चाएं की गई हैं। ये वैदिक ज्ञान को हम तीन विभागों में बांटते हैं। सबसे पहला इसमें विभाग किया गया है कर्मकांड, फिर उपासना कांड, फिर ज्ञान कांड। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कर्मकांड की। वैदिक ज्ञान का जो सबसे पहला प्रारूप है वो है कर्मकांड का। कर्मकांड क्या है? कर्मकांड है हमारे जो कर्तव्य हैं, जो दैनिक हमारे क्रियाकलाप हैं, उनको हमें किस प्रकार करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और वो कितनी निष्ठा से हमें करना चाहिए, इन सब का वर्णन कर्मकांड में किया गया है। कर्मकांडों में यज्ञ का विधान आता है। कर्मकांडों में दान, तप, किस तरह से हम अपने जीवन शैली को जीवन शैली को उन्नयन दे सकते हैं, जीवन शैली का विकास कर सकते हैं, इन सभी का जो विधान किया गया है वो कर्मकांड के सेक्शन में किया गया है। कर्मकांड हमें जीने की एक परंपरा या जीने की एक, जिसे हम कहते हैं स्टाइल जो होता है, ये जीने की एक तरीका जो होता है वो सिखाता है। कर्मकांड हमें सिखाता है कि हमें किस तरह से अपने जीवन को, जीवन का विकास करना चाहिए, हमें किस तरह से अपना आध्यात्मिक विकास करना है, किस तरह से सामाजिक विकास करना है, किस तरह से हमें अपने समाज में रहते हुए अपनी परंपराओं का ही पालन करते हुए उसका विकास करना है। ये सभी चीज़ें कर्मकांड में हैं। कर्मकांड केवल आध्यात्मिक विषय नहीं है, कर्मकांड सामाजिक और व्यक्तिगत विषय है जो सार्वभौमिक बन जाता है कब? जब उसका नियमित रूप से पालन किया जाता है। कर्मकांडों में यज्ञ का विधान है। यज्ञ केवल एक धार्मिक अनुष्ठान नहीं थे, यज्ञ पर्यावरण को लेकर, यज्ञ सामाजिक कर्तव्यों को लेकर, इन सभी को यज्ञ माना गया था। यज्ञ केवल एक रूढ़िवादिता नहीं है, यज्ञ केवल आहुतियां डालना नहीं है, यज्ञ एक आ, सोच है, यज्ञ एक परंपरा है। आ, गीता में भी यज्ञ का वर्णन आता है। यज्ञ क्या है, वहाँ पर भगवान श्री कृष्ण भी यज्ञ को बड़े विस्तार पूर्वक बताते हैं। यज्ञ के विषय में भगवान जब श्री कृष्ण अर्जुन को बताते हैं तो वहाँ पर कई प्रकार के यज्ञों की वो चर्चा करते हैं। आ, हम देखते हैं कि यज्ञ, हम सामान्य रूप से यज्ञ के बारे में जब हम सुनते हैं या समझते हैं तो हम सामान्य देखते हैं कि सामने यज्ञ है या सामने अग्नि जल रही है, उसमें आहुतियाँ डालने, केवल यही यज्ञ है। यज्ञ केवल इतना नहीं है, यज्ञ है कर्मों का समर्पण। जब हम अपने कर्मों को, अपने कर्तव्यों को समर्पित भाव से करते हैं तो उसे यज्ञ की संज्ञा दी गई है। वेदों में जो यज्ञ की चर्चा मिलती है वो तरह तरह के यज्ञों की चर्चा मिलती है, जिसमें हम अलग अलग सामाजिक यज्ञ जो है वो है समाज के प्रति जो हमारा कर्तव्य है उसको पूरी निष्ठा से करते हुए, उस समर्पण भाव से करते हुए, वो एक सामाजिक यज्ञ है।
व्यक्तिगत यज्ञ क्या है? मेरे व्यक्तिगत जो कर्तव्य हैं उनको पूरी तरह से लगनशील होकर करना वो व्यक्तिगत कर्तव्य है। बाकी कुछ धार्मिक अनुष्ठान भी इसमें बताए गए हैं, जो हम यज्ञ करते हैं उनका भी महत्व इसमें बताया गया है। वो पर्यावरण के लिए कितने महत्वपूर्ण हैं, उनका पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये सब चर्चाएं यज्ञ में मिलती हैं। यही सब चर्चाएं कर्मकांड के सेक्शन में की गई हैं वेद वैदिक ज्ञान के। अगला है उपासना कांड। उपासना कांड में तरह तरह की उपासनाओं के बारे में बताया गया है, किस व्यक्ति को या किस पद्धति के द्वारा किस तरह की उपासना करनी चाहिए और उसका क्या लाभ मिलता है। उपासनाएं तरह तरह की उपासनाएं बताने का यहाँ पर सबसे बड़ा कारण ये था कि हम अलग अलग परिस्थितियों में जीते हैं, हमारे सामने अलग अलग तरह की परिस्थितियाँ होती हैं। एक छोटे बच्चे के सामने अलग परिस्थितियाँ होती हैं, एक युवा के सामने अलग परिस्थितियाँ होती हैं, एक वृद्ध के सामने एक अलग परिस्थितियाँ होती हैं। चाहे वो शारीरिक परिस्थितियाँ हों, चाहे व्यवहारिक परिस्थितियाँ हों, चाहे सामाजिक परिस्थितियाँ हों, चाहे उसके विचारों की मतांतर हो, ये सभी चीज़ें क्या हैं, ये सभी चीज़ें हमें एक सोर्स, एक एक निश्चित लक्ष्य तक पहुँचा सकें, इसलिए उपासना कांड का महत्व बढ़ जाता है। उपासना कांड में हर एक के लिए अलग अलग तरह से उपासनाएं बताई गई हैं। कोई भी व्यक्ति किसी भी परिस्थिति में हो, लेकिन वो अल्टीमेट सोर्स तक, उस ब्रह्म तक, उस परम सत्य तक किस तरह से पहुंच सकता है, इसका उपाय वहां पर बताया गया है। हाँ, हम जीवन में जब हार जाते हैं, थक जाते हैं, हम कहते हैं कि परिस्थितियों के वश में आकर हमने ये काम किया है या परिस्थितियों में आकर हमने ये इस तरह का फैसला लिया है, तब हमें बोध होता है कि एक ऐसा प्राणी जो विषम परिस्थितियों में रह के सफलता को प्राप्त करता है, वो कैसे करता है। उपासना कांड में हमें तप के बारे में मिलता है। तप क्या है? तप विपरीत परिस्थितियों में रहते हुए सीमित संसाधनों का प्रयोग करते हुए अपने लक्ष्य को प्राप्त करना ही तप है। तो वो जो सीमित संसाधन है, वो विपरीत परिस्थितियां, वो सभी मनुष्यों के साथ हैं, सभी जीवों के साथ हैं। हम देखते हैं कि केवल मनुष्य के साथ ही नहीं, हम जीव जगत में, वनस्पति जगत में भी ये सब चीज़ें देखते हैं कि विपरीत परिस्थितियां और सीमित संसाधनों के साथ किस तरह से एक जानवर अपने जीवन को पालता है, अपने जीवन को चलाता है, अपने परिवार का पोषण करता है। इसी तरह से हम मनुष्यों में के भी के लिए भी एक संदेश दिया जाता है कि सीमित संसाधन और सीमित व्यवस्थाओं के साथ आप किस तरह से सर्वाइव कर सकते हैं, किस तरह से जीवन को अच्छी तरह से जी सकते हैं, खुशहाल जीवन जी सकते हैं। इन सब की जो प्रणाली है ये उपासना कांड में मिलती है। उपासना केवल ईश्वर की उपासना नहीं है, ईश्वर की उपासना के साथ साथ मानवता की उपासना किस तरह से की जाती है, एक संगठित समाज की उपासना किस तरह से की जाती है, एक संगठित राष्ट्र की उपासना किस तरह से की जाती है, इसका पूरा विस्तृत वर्णन उपासना कांड में मिलता है। अगला है ज्ञान कांड। ज्ञान कांड यहाँ पर हम जो चर्चा कर रहे हैं वो हम ज्ञान कांड की ही कर रहे हैं। ज्ञान कांड उपनिषदों का हिस्सा है, जहाँ पर ज्ञान की बातें हैं। ये आ, एक सामाजिक व्यवस्था का एक वो पहलू है जो दिखने में नहीं आता। ये एक व्यक्तिगत एक व्यक्तिगत सोच का वो पहलू है जो सामने नजर नहीं आता। हम जो सोच रहे हैं, हम जो कार्य कर रहे हैं, उसका बहुत बाद में या इसका दूरगामी क्या परिणाम होगा, ये सब चीज़ें ज्ञान कांड की हैं। हमने पहले कर्मकांड की चर्चा की, हमने उपासना कांड की चर्चा की। कर्मकांड क्यों आवश्यक है, उपासना कांड क्यों आवश्यक है, इसका जो लक्ष्य है उस लक्ष्य का बोध कराने के लिए ज्ञान कांड का गठन किया गया है, ज्ञान कांड को बनाया गया है। उपासना और कर्म, ये जो हम कर्तव्य करते हैं ये क्यों कर रहे हैं और इनका परम लक्ष्य क्या है, इससे हमें किस चीज़ की सिद्धि होगी, क्या हमें प्राप्त होगा, ये सब का वर्णन जो है ज्ञान कांड में मिलता है, जिसको हम उपनिषद कहते हैं। वैदिक ज्ञान के चार विभाग किए गए, हमने बताया संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। संहिताएं हैं जिसमें मंत्र और स्तुतियां मिलती हैं। ब्राह्मण ग्रंथ किन्हें कहा गया है, ब्राह्मण यज्ञों का अनुष्ठान किस प्रकार किया जाए, कैसा किया जाए, ये ब्राह्मण ग्रंथों में मिलता है। आरण्यक वो ग्रंथ हैं जो वनों में, आरण्यक अर्थात वनों में रहकर जो शिक्षाएं प्राप्त की गई, गुरु और शिष्य के बीच में जो एक दूसरे का संवाद जो चला वो आरण्यक है। उपनिषद क्या है, उपनिषद और ज़्यादा क्लोज गया, जब शिष्य अपने गुरु के और ज़्यादा समीप जाता है तो वो जो उनके बीच में एक कम्युनिकेशन बनता है, एक संवाद बनता है, वो उपनिषद था। आज हम इन्हीं पे ही चर्चा करेंगे, अपने उपनिषदों पे हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले जानते हैं ये उपनिषद क्या है, इसका अर्थ क्या है। उपनिषद शब्द को पहले हम सबसे पहले जानते हैं। उपनिषद शब्द उप और नि उपसर्ग में सद धातु पर क्विप प्रत्यय करने से बनता है उपनिषद। उपनिषद ये अध्यात्म विद्या से रिलेट किया गया है। ये जो उप नि और सद धातु पर क्विप प्रत्यय किया जाता है, इसका अर्थ जो लगाया गया है वो लगाया गया है अध्यात्म विद्या। दूसरा इसका एक अर्थ और मिलता है, उसमें कहा गया है उपनिषदे प्राप्यते ब्रह्म आत्म भावो अनया इति उपनिषद, अर्थात जिस विद्या के द्वारा उप ब्रह्म भाव को प्राप्त किया जाए वो उपनिषद है। एक है अमरकोश, एक हमारा शब्दकोश है, संस्कृत का शब्दकोश है, जिसमें कि संस्कृत के सभी शब्दों का वर्णन मिलता है। उसमें जो उपनिषद का अर्थ दिया गया है या उपनिषद शब्द का अर्थ दिया गया है वो कहते हैं धर्म धर्मे रहस्य उपनिषद स्यात्, अर्थात धर्म की जो गूढ़ बातें हैं, धर्म के जो रहस्य हैं, उनका वर्णन जहाँ किया गया है वो उपनिषद है। उसके साथ साथ एक बहुत ही सरल और सामान्य अर्थ जो शंकराचार्य ने इसका किया है वो है उप अर्थात समीप जाना, निषद अर्थात निषिदति अर्थात बैठना, उपनिषद अर्थात जब एक शिष्य अपने गुरु के समीप जाकर बैठता है, उससे संवाद करता है, अपनी शंकाओं का समाधान उससे करवाता है, अपनी शंकाएं उसके सामने रखता है और गुरु उसकी शंकाओं का समाधान करता है, तो ये जो कम्युनिकेशन बनता है इसको हम इसको उपनिषद कहा गया है। तो उपनिषद शब्द का सबसे सरल और तात्विक जो अर्थ है वो है उपनिषद, अर्थात समीप जाकर, अपने गुरु के समीप जाकर जो ज्ञान प्राप्त किया जाता है उसे उपनिषद कहा गया है। उपनिषद इसलिए विशेषकर है क्योंकि जब शिष्य के मन में ब्रह्म के प्रति जान, ब्रह्म को जानने की जिज्ञासा उत्पन्न होती है तो वो अपने गुरु के पास जाता है और गुरु उसको वो जो ब्रह्म ज्ञान है, ब्रह्म को जानने का जो ज्ञान है वो उसे देता है, तो उसे उन्होंने उपनिषद कहा है। चर्चा करते हैं हम उपनिषदों की संख्या पर। उपनिषदों की संख्या के विषय में काफ़ी मतांतर है। सामान्यतः 108 उपनिषदों की कल्पना की गई है कि 108 उपनिषद थे। मुक्तिकोपनिषद एक छोटा सा उपनिषद है, उसमें 108 उपनिषदों के नाम दिए गए हैं, जिनमें उनका एक सारणीकरण किया गया है नामों का। उसके बाद हम उसके उत्तरवर्ती कालों में अगर हम चलें तो हम देखते हैं कि दारा शिकोह के समय पर भी दारा शिकोह ने भी उपनिषदों को काफ़ी संग्रह करवाया, उपनिषदों को अरबी और फारसी लिपि में उनका ट्रांसलेशन किया। तो दारा शिकोह के ग्रंथों में जो दारा शिकोह ने जो वर्णन किया वो 50 उपनिषदों का किया है। उसके बाद अगर हम देखें वैदिक काल की तरफ हम जाएं, पौराणिक काल की तरफ अगर हम जाएं तो हम देखते हैं कि शंकराचार्य, रामानुज, विद्यारण्य स्वामी ने अलग अलग तरह से उपनिषदों की संख्याओं पर चर्चा की है। लेकिन 10 उपनिषद जो हैं, ईश, केन, कठ, मुंडक, प्रश्न, मांडुक्य, ऐतरेय, तैत्तिरीय और बृहदारण्यक, छांदोग्य, ये सब उपनिषद जो हैं, इनकी जो ऑथेंटिसिटी है या इनकी जो प्रामाणिकता है ये सभी विद्वानों ने या सभी कालों में ज्ञात है। तो जो उपनिषद हैं वो 10 उपनिषद जो मुख्य रूप से माने गए हैं उनको प्रामाणिक माना गया है और उनको सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना गया है। आज हम जो चर्चा करेंगे वो इन्हीं दस <clears throat> उपनिषदों पे करेंगे। ईश, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक, मांडुक्य, ऐतरेय, तैत्तिरीय, छांदोग्य और बृहदारण्यक। हम इनमें जानेंगे कि इनका स्वरूप क्या है, क्या इनमें आ, कौन सा ज्ञान इन उपनिषदों में दिया गया है, एक उपनिषद दूसरे उपनिषद से भिन्न क्यों है, अगर एक उपनिषद की कल्पना की जा चुकी थी, रचना की जा चुकी थी, अगर उसका गठन किया जा चुका था तो दस उपनिषदों की क्या आवश्यकता थी। यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि दस उपनिषदों की क्या आवश्यकता थी, एक ही उपनिषद में सारी चर्चाएं क्यों नहीं की गई। हम जब सामान्य रूप से अपना व्यवहार करते हैं तो हम देखते हैं कि हम एक ही चीज़ को कई पहलुओं से देखते हैं। मेरे सामने अगर कोई वस्तु रखी हुई है, मेरा उसके प्रति जो विचार हैं या जो ओपिनियन है वो अलग होंगे, मेरे पड़ोस में बैठे हुए किसी व्यक्ति के ओपिनियन अलग हो सकते हैं, अलग विचार हो सकते हैं। हम क्योंकि उस वस्तु को या उस विचार को या उस तथ्य को अलग अलग पहलुओं से देख रहे हैं। तो ये जो अलग अलग डायमेंशन से देखना है किसी भी चीज़ को, ये हमें जिज्ञासा उत्पन्न करता है अलग अलग तरह की। अलग अलग तरह की जिज्ञासाएं अलग अलग तरह के समाधान भी उत्पन्न करती है, पैदा करती हैं। हम अपने समाज में भी देखते हैं, हम अनुसंधान होते हुए देखते हैं कि तरह तरह के अनुसंधान भारत में अलग तरह से चीज़ों का, चीज़ों की खोज की जा रही है, अमेरिका में अलग तरह से उन्हीं चीज़ों की खोज की जा रही है। तो ये हमारे सोचने का तरीका है और हमारे सोचने का तरीका जितना अलग होगा उतना ही हमारा जो आविष्कार होगा वो भी उतना ही अलग होगा। हमारे सोचने का तरीका जितना विकसित होगा, हमारे आविष्कार का तरीका भी उतना ही विकसित होगा। हम जितना बड़ा सोचेंगे, हम उतना, हमारे पास जितनी बड़ी समस्या होगी हमारे पास उस, उसका समाधान भी उतना ही बड़ा होगा। तो यहाँ पर जो हम उपनिषद देखते हैं, अलग अलग उपनिषद देखते हैं, अलग अलग इनके कालों में थोड़ा थोड़ा अंतर है। इन उपनिषदों का जो काल है वो जो राधा कृष्ण हैं वो 800 ईसा पूर्व बताते हैं, वहीं तिलक इनको अठारह सौ छियासी ईसा पूर्व के आसपास का बताते हैं। इन उपनिषदों के कालों में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होने की वजह से अलग अलग तरह की सोच हुई। उन ऋषियों ने अलग अलग तरह से ब्रह्म को जानना चाहा, अलग अलग तरह से उनके मन में शंकाएं उत्पन्न हुई और अलग अलग तरह से उन्होंने उसका, उसको समाधान दिया। तो इस तरह से हम देखते हैं कि दस उपनिषदों की रचना की गई। यहाँ पर सबसे पहले हम जिस उपनिषद की चर्चा करेंगे वो है ईशोपनिषद या ईसा ईशावास्य उपनिषद। ईशावास्य उपनिषद यजुर्वेद का चालीसवां अध्याय है, कुल 18 मंत्र इसमें हैं। यहाँ पर हम जिन विषयों की चर्चा करेंगे वो है कर्मनिष्ठा की अवधारणा, विद्या एवं अविद्या और आत्मभाव। अर्थात ईशावास्य उपनिषद में कर्मनिष्ठा को किस प्रकार बताया गया है, विद्या एवं अविद्या को किस प्रकार बताया गया है और आत्मभाव के बारे में क्या कहा गया है। सबसे पहले हम जानते हैं कि ईशावास्य उपनिषद है क्या। ये यजुर्वेद का चालीसवां अध्याय है, इसमें कुल 18 मंत्र हैं। ईशावास्य उपनिषद का नाम ईशावास्य उपनिषद क्यों पड़ा, इसके पीछे का जो तथ्य है वो ये है कि इसका जो प्रथम मंत्र है वो है ईशावास्यमिदं सर्वं यत् किंच जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजिथा मा गृधा कस्य स्विद्धनम। इसका जो पहला शब्द है ईशावास्यमिदम, अर्थात जो ईश है अर्थात ईश्वर है वो वास्य अर्थात व्याप्त है पूरे जगत में। इसी अक्षर, इसी शब्द को लेकर इस उपनिषद का नामकरण किया गया है ईशावास्य उपनिषद, जिसका जो पहला अक्षर है ईशावास्य, उसी से ही इसका नामकरण हुआ है ईशावास्य ईशावास्य उपनिषद। कुल 18 मंत्र हैं, बहुत बड़ा उपनिषद नहीं है, छोटा सा उपनिषद है, लेकिन गंभीर उपनिषद है। जब उपनिषदों का पाठन या अध्ययन कराया जाता है तो सबसे पहले ईशोपनिषद का ही पठन पाठन कराया जाता है, जिससे कि जो जानने वाला है, जो जिज्ञासु है, उसके मन में जो पहली शंका उठती है कि ये जगत किससे व्याप्त है। तो इसका पहला जो श्लोक है, जो पहला मंत्र है, वो कहता है ईशावास्यमिदं सर्वम, अर्थात ये जो पूरा संपूर्ण जगत है वो ईश्वर से व्याप्त है, ईश्वर से आच्छादित है। पूरा समस्त ब्रह्मांड जो है ईश्वर से आच्छादित है और उससे बड़ा धन कोई नहीं है। तो इसके बाद की जिज्ञासाएं जो उठती हैं वो उठती है कि कर्मनिष्ठा की अवधारणा। इस उपनिषद में जो सबसे बड़ा, जो सबसे बड़ी व्यवहारिकता है वो है कर्मनिष्ठा की अवधारणा। इस लोक में हम सामान्य रूप से मान के चलते हैं कि हम सौ वर्ष तक जिएंगे। आयुर्वेद कल्पना करता है कि जीवेम वर्षम शतेत, अर्थात सौ वर्ष तक हम जिएं, सौ वर्ष तक हम जीने की कामना करते हैं। तो ये सौ वर्ष की क्या अभिकल्पना है, क्यों हम सौ वर्ष तक जिएं, इसका एक बहुत ही संयमित और संगठित स्वरूप हमें बताया गया है। सौ वर्ष तक जीने का जो अभिप्राय है उसको चार सेक्शन में बांटा गया है। सबसे पहले ब्रह्मचर्य, उसके बाद गृहस्थ, उसके बाद वानप्रस्थ और उसके बाद संन्यास। ये चार सेक्शन जो हैं पच्चीस पच्चीस साल के हुआ करते थे, पच्चीस पच्चीस वर्ष के हुआ करते थे, अर्थात एक साल से लेकर और पच्चीस साल तक जो मनुष्य है वो ब्रह्मचर्य आश्रम में रहेगा। ब्रह्मचर्य आश्रम में रहने पर वो क्या करेगा, वो विद्या का अध्ययन अध्यापन करेगा। उसके बाद 25 से 50 वर्ष तक वो गृहस्थ में रहेगा, संतानोत्पत्ति करना, संतान का पालन पोषण करना, सामाजिक क्रियाओं में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना, समाज के प्रति पूर्ण उत्तरदायित्व अपना निभान पूरा करना। उसके बाद पच्चीस, पचास साल से पचहत्तर साल तक वो वानप्रस्थ में रहेगा। वानप्रस्थ अर्थात ईश्वर के तरफ झुकाव बढ़ाएगा वो अपना। कुछ समय वो आ, समाज के लिए या परिवार के लिए देगा, आ, लेकिन एक बड़ा समय अगर हम उसके समय को चार भागों में विभाजित कर दें तो एक चौथाई समय वो आ, समाज या अपने परिवार के लिए देगा, बाकी का तीसरा तीन हिस्से जो हैं वो समा ईश्वर के लिए देगा, यानी कि एकांत में जाकर अपने साधना करेगा। उसके बाद आता है संन्यास। पचहत्तर से सौ साल का जो आयु का जो समय है उसे संन्यास माना गया है। अर्थात वहाँ पर जाकर व्यक्ति पूरी रूप से आप उसके जो समय है, उसके समय का जो हमने चार विभाग किए थे, उन चारों विभागों में वो केवल और केवल ईश्वर का स्मरण करेगा, पूर्ण रूप से शांति को प्राप्त होगा। ये जो कल्पना उपनिषदों में की गई है या जो ये जो तथ्य उपनिषदों में बताया गया है, ये बहुत ही व्यवहारिक है और बहुत ही सामाजिक है। हम जैसे जैसे अपने अधिकारों को छोड़ते हुए चलते हैं तो आने वाली पीढ़ी उन अधिकारों को ग्रहण करते हुए चलती है। तो जो हमारा एक पीढ़ी का दूसरी पीढ़ी के बीच का जो डिफरेंस है वो इतना मजबूत रहता है, वो इतना आसान रहता है और सहज रहता है कि हम अपने अधिकारों को अपने आने वाली पीढ़ियों को धीरे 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 सौंपते हुए जाते हैं, जिससे कि जो आने वाली पीढ़ियाँ हैं वो सहज ही उन्हें धीरे धीरे ग्रहण करते हुए चलती हैं। वर्तमान समाज में हम क्या देखते हैं कि हम अपने अधिकारों को छोड़ना नहीं चाहते, हम उन्हें पकड़ कर रखना चाहते हैं। और ऐसे ऐसे धीरे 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 समय बीतता जाता है, आने वाली पीढ़ी अपने अधिकारों को लेना चाहती है, हम अपने अधिकारों को छोड़ना नहीं चाहते हैं। इससे क्या होता है, आने वाली पीढ़ी और जो गुजरने वाली पीढ़ी, गुजर रही है जो पीढ़ी, जो जिसका समय गुजर रहा है, उनके बीच में द्वंद्व पैदा होता है, जिससे मानसिक और शारीरिक या तरह तरह के क्लेश उत्पन्न होते हैं। तो जो उपनिषदों की जो सौ साल कर्मनिष्ठ होकर जीने की अभिकल्पना है वो ये है कि अपने कर्मों को करते जाएं और जो स्वाभाविक कर्म है उनको करते जाएं और जो ऐसे कर्म हैं जिनको कि त्यागना है उनको धीरे धीरे त्याग दिया जाए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ईशा उपनिषद में इस तरह की अभिकल्पना है। उसके बाद विद्या और अविद्या की यहाँ पर चर्चा है। विद्या अविद्या क्या है? विद्या आ, अविद्या को सबसे पहले हम समझते हैं। अविद्या क्या है? कर्मों में लगे रहना अविद्या है। और विद्या क्या है? विद्या उन कर्मों से बाहर निकालने का नाम है। हाँ, इसमें एक उदाहरण दिया गया है, जब हमारे पैर पे एक कांटा चुभ जाता है तो हम एक दूसरा कांटा लेते हैं और उस पहले वाले कांटे को निकाल देते हैं, लेकिन दोनों कांटों को बाद में हमें फेंकना पड़ता है। तो जो पहला वाला कांटा, जो चुभा हुआ कांटा है, वो है अविद्या का कांटा। जिस कांटे से हम उस अविद्या के कांटे को निकाल रहे हैं वो विद्या का कांटा है, और दोनों कांटों को बाद में हमें फेंक देना है, जिसे ब्रह्म भाव में विलीन हो जाना कहा है। यहाँ पर एक शब्द आता है विद्या अमृतम अश्नुते, अर्थात विद्या से ही अमृत्व का की प्राप्ति होती है। तो ये विद्या है ये अमृत्व की प्राप्ति के लिए है, अविद्या जो है मृत्यु की प्राप्ति के लिए। अर्थात जब हम कर्मों में लग्न रहते हैं, कर्मों में खोए हुए रहते हैं, तो हमारा मृत्यु अर्थात पुनर्जन्म होता रहता है, बार बार हम जन्म लेते रहते हैं। लेकिन जब हमें विद्या प्राप्त होती है तो हम अमृत्व को प्राप्त कर लेते हैं। यही विद्या और अविद्या का ज्ञान है। इसमें आगे हम चर्चा करेंगे आत्मभाव की। आत्मभाव ये विद्या का जो हमने अभी बताया कि कांटे से कांटे को निकालना, तो वो जो बाद में की जो स्थिति है वो है हम आत्मभाव में बने रहना। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ईशोपनिषद में जो कल्पना की गई है, जो Yog की कल्पना की गई है, वो बहुत ही व्यवहारिक है। वो एक सामाजिक संगठन को बनाए रखने के लिए बहुत ही बहुत ही बहुत व्यवहारिक है और बहुत ही आवश्यक भी है। तो ये वाला सेशन को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
एक बार फिर से स्वागत है साथियों आपका। हम चर्चा कर रहे थे उपनिषदों पर, इसी चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे इस सेक्शन में। अब हम बात करेंगे, हमने पिछले लेक्चर में बात करी ईश ईशावास्य उपनिषद की। इस सेक्शन में हम बात करते हैं सबसे पहले केन उपनिषद की। केन उपनिषद सामवेदी उपनिषद है, तलवकार शाखा के अंतर्गत आने वाला उपनिषद है। इसमें कुल चार खंड हैं। यहाँ पर हम जो बात करेंगे उसके तीन विषय पे हम यहाँ पर चार विषयों पे हम बात करेंगे। पहला है इंद्रिय एवं अंतःकरण, स्व और मनस सत्य का अनुभव और यक्षोपाख्यान, यक्ष का उपाख्यान। <clears throat> तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंद्रिय एवं अंतःकरण पर। इंद्रिय एवं अंतःकरण, इसका विषय, ये मुख्य विषय इसलिए माना जाता है क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले हम पिछले उपनिषद में हमने जैसे जाना तो उसका सबसे पहला प्रश्न था कि ये जो पूरा संपूर्ण जगत है ये किससे व्याप्त है, ईश्वर से व्याप्त है। हमने पढ़ा उसे, हमने जाना कि ईशावास्यमिदं सर्वम, अर्थात ये पूरी सृष्टि जो है वो ईश्वर से व्याप्त है। अब यहाँ पर जो जो चीज़ व्याप्त है उसके बारे में पूछा गया कि कौन सी चीज़ ईश्वर से व्याप्त है। इसका जो नाम है ईशो केन उपनिषद, इसके ये इस इसमें जो पूछा गया, इसमें पूछा गया केनेशितम, अर्थात किसके द्वारा व्याप्त है, किसकी सत्ता द्वारा पाकर ये जो संपूर्ण सृष्टि है ये व्याप्त हुई है, ये बनी है, इसके बारे में इसका उल्लेख किया गया है। तो सबसे पहले प्रश्न उठता है कि ये जो व्याप्त हुई जो तत्व है ये कौन है, क्या है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जो व्याप्त हुआ तत्व है, जो जिस पर ये व्याप्त है वो कौन है, वो है इंद्रिय एवं अंतःकरण। इंद्रिय एवं अंतःकरण क्या है? <clears throat> इंद्रिय एवं अंतःकरण है ये मनुष्य की इंद्रियां, ज्ञानेंद्रियां और कर्मेंद्रियां, और अंतःकरण है मन, बुद्धि और अहंकार। जैसे हमने पहले भी एक बार चर्चा की है अपने गीता के लेक्चर में कि मन, बुद्धि और अहंकार किस तरह से क्रियाएं करते हैं ज्ञानेंद्रिय और कर्मियों के साथ मिलके। तो यहाँ पर भी इस उपनिषद में भी सबसे प्राथमिक दृष्टि उसी पर डाली गई है कि जो हमारी इंद्रियां हैं, ज्ञानेंद्रियां और कर्मेंद्रियां हैं, वो किस प्रकार मन के साथ, बुद्धि के साथ और हमारे अहंकार के साथ मिलकर कार्य करती हैं। इनका कोऑर्डिनेशन किस तरह से होता है, ये आपस में किस तरह से तारतम्यता बनाकर चलती हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कर्मेंद्रियों के बारे में। कर्मेंद्रियाँ हाथ, पैर, मुंह, हाँ, हमारे पायु और उपस्थ, इनको कर्मेंद्रिय माना गया है। ज्ञानेंद्रियों को आँख, नाक, मुंह, जिह्वा, त्वचा, ये इनको कर्मेंद्रिय, जो सेंस ऑर्गन्स हैं हमारे, जो हमारे को ज्ञान कराते हैं, किसी चीज़ का एहसास कराते हैं, उनको कर्मेंद्रिय ज्ञानेंद्रिय माना गया है। उसके बाद मन, बुद्धि और अहंकार का क्रम आता है। हमने सबसे पहले लेक्चर में अपने गीता के में जाना था कि किस प्रकार से हम देखते हैं कि ये जो ज्ञानेंद्रियां हैं ये जब काम करती हैं तो ये हमारे मन और बुद्धि और अहंकार के जो आदेश हैं या जो वो कह रहे हैं उनके अकॉर्डिंग काम करती हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहली चीज़ कही गई है वो कहा गया है मन को संयमित करने की चीज़ कहा गई है, मन को कंट्रोल में करने की चीज़ कही बात कही गई है, क्योंकि मन अगर कंट्रोल में रहेगा तो बुद्धि और अहंकार अपने आप ही कंट्रोल में रहते हैं, और मन, बुद्धि और अहंकार अगर कंट्रोल में रहते हैं तो हमारी ज्ञानेंद्रियाँ और कर्मेंद्रियाँ कंट्रोल में रहती हैं, संयम में रहती हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहली चर्चा की गई है वो मन पर की गई है। मन के बारे में बताया गया है कि मन का स्वरूप क्या है। मन को एक एक ऐसी अवस्था माना गया है जो सभी में व्याप्त है। मन आ, किसी एक मनुष्य की यहाँ पर बात नहीं कही गई, मन को यहाँ पर आ, पूरा जो जीव जगत है वो उससे व्याप्त माना गया है कि हर एक के पास अपना एक मन है जिसमें कि वो उसके विचार उठते हैं, जिसमें कि उसकी कल्पनाएं उठती हैं, और जिनका जिन विचारों का और जिन कल्पनाओं का वो विकास करना चाहता है, वो प्राणी विकास करना चाहता है। तो इसमें दूसरी जो हम चर्चा कर रहे हैं वो है स्व और मनस की। तो ये जो मन है वो क्या है, वो आइडेंटिटी दिलाता है हमें, एक व्यक्तिगत विशेषता या व्यक्तिगत पहचान दिलाता है हमें अलग रखने की, इस पूरी सृष्टि से अलग पहचानने की। तो जो हमारा मन है वही हमारे विचारों का, वही हमारी बुद्धि का, वही हमारे शारीरिक संगठन का, वही हमारे सामाजिक संगठन का एक महत्वपूर्ण कारण बनता है। हमारा मन जितना साफ होगा, जितना उज्जवल होगा, जितना क्रिएटिव होगा, हमारे विचार, हमारी बुद्धि, हमारी सामाजिकता, हमारी सोशल आइडेंटिटी उतनी ही क्रिएटिव होगी, उतनी ही विकसित होगी, डेवलप्ड होगी। तो यहाँ पर स्व और मनस का जो आपस में संबंध बताया गया वो यही बताया गया है कि स्व अर्थात मैं और मनस अर्थात मेरा मन। मैं तब हूँ, मेरी आइडेंटिटी तब है जब मेरा मन है, और मेरा मन जिस तरह से कार्य करता है, मेरा मन जिस तरह के विचारों को सोचता है, मेरा मन जिस तरह की गतिविधियों को रखता है, उसी तरह से मेरी स्वयं की एक पहचान बनती है। तो यहाँ पर ये एक साफ सा एक मैसेज दिया गया है कि आप अपने मन को जितना विकसित करेंगे, जितना ग्रहणशील बनाएंगे, जितना उसको क्रिएटिव बनाएंगे, जितना रचनात्मकता उसके अंदर होगी, उतना ही आपका व्यक्तित्व, आपका स्व जो है, आपकी पहचान जो है वो रचनात्मक बनेगी। तो यहाँ पर जो मनस की कल्पना की गई है वो मनस किसके अंदर काम कर रहा है? मनस इस ब्रह्मांड के अंदर काम कर रहा है। मनस किसके अंदर काम कर रहा है? मनस कर रहा है उस ब्रह्म तत्व के अंदर काम। तो ब्रह्म तत्व की जो क्वालिटीज़ हैं, ब्रह्म की जो क्वालिटीज़ हैं वो अजन्मा है, बहुत ही शुद्ध है, पूरी तरह से व्याप्त है, उसी तरह से हमारा मन भी उस ब्रह्म के रिफ्लेक्शन को लेकर मन साफ किया जा सकता है, उसी तरह से व्यापक बनाया जा सकता है। और जिस तरह से हमारा मन व्यापक बनेगा या मन साफ होगा तो उसका असर हमारे स्व पर पड़ेगा। तो यहाँ पर एक चैन रिएक्शन दिखाई गई है कि जिस तरह से ब्रह्म व्यापक है, ब्रह्म शुद्ध है, ब्रह्म अनंत है, उसका रिफ्लेक्शन पाके जिस तरह से हमारा मन शुद्ध और पवित्र बनेगा और उस रिफ्लेक्शन से हमारा जो व्यक्तिगत संगठन है, जो हमारा शरीर है या जो हमारी मानसिकता है, जो हमारे विचार हैं, वो किस तरह से शुद्ध और सात्विक बन सकते हैं, इसका एक क्रम यहाँ पर बताया गया है। तो सबसे पहले ब्रह्म है, उसके बाद मन है, उसके बाद हमारा स्व अर्थात हमारा शारीरिक संगठन या मान वैचारिक संगठन है कि किस तरह से इसका इसको धीरे धीरे विकसित किया जा सकता है। इस विकास से हमें क्या प्राप्त होगा? इस विकास से हमें प्राप्त होगा सत्य का अनुभव। यहाँ पर सबसे पहली बात है कि आ, पहले अपना आपका सबसे जो ग्राउंड लेवल पे की चीज़ है वो है मनुष्य। मनुष्य का मन सेकेंडरी है और जो सुपर स्टेज पर व्याप जो खड़ा है वो है ब्रह्म। अर्थात जब हम सत्य का अनुभव करते हैं तो हमें क्या रियलाइज होता है? हमें मन रियलाइज होता है। सबसे पहले हम मन को जानते हैं कि मन क्या है, उसकी गतिविधियां क्या हैं, उसको किस तरह से कंट्रोल में किया जा सकता है, उसको किस तरह से नियंत्रित और संयमित किया जा सकता है। उसके बाद हम जानते हैं ब्रह्म के बारे में। तो सबसे पहली स्टेज हम पार करते हैं मन की, और उसके बाद जाकर हम जानते हैं ब्रह्म को। तो ये जो ब्रह्म का ज्ञान है यही सत्य का अनुभव है। इसके साथ हम जो आगे हम चर्चा कर रहे हैं वो है यक्षोपाख्यान की। ये सत्य का अनुभव किस तरह से हमें महान बना सकता है, इसका एक उदाहरण इस उपनिषद में, केन उपनिषद में दिया गया है, जिसको उन्होंने नाम दिया है यक्षोपाख्यान, यक्ष का उपाख्यान। तो इसमें एक छोटी सी उन्होंने कहानी दी है, एक व्यवहारिक है, बहुत ही व्यवहारिक चीज़ है। उसमें सबसे पहले क्या होता है कि जब इन देवताओं का और असुरों का संग्राम होता है तो देवता जीत जाते हैं। देवताओं को यह अहंकार हो जाता है कि ये जो विजय हमने प्राप्त की है ये अपनी शक्ति के द्वारा या अपनी सामर्थ्य के द्वारा हमने प्राप्त की है। उनकी इस जो गलतफहमी है उसको दूर करने के लिए ब्रह्म जो है वो एक यक्ष का रूप लेकर उनके सामने आते हैं। जब देवताओं के सामने यक्ष आते हैं तो सभी देवताओं के मन में एक प्रश्न उठता है कि आखिर ये व्यक्ति है कौन। तो इंद्र जो है अग्नि को यक्ष के पास भेजते हैं कि जानो और पूछो कि ये व्यक्ति कौन है, कहाँ से आया है, इसका परिचय इससे पूछा जाए। अग्निदेव जो हैं यक्ष के पास जाते हैं और पूछते हैं कि हे देव, आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं, अपना परिचय दीजिए। तो यक्ष जो है उल्टा अग्नि से ही सवाल करते हैं कि पहले आप अपना परिचय दीजिए कि आप कौन हैं। तो अग्नि जो है अपना परिचय देते हैं। अग्नि कहते हैं मैं जात वेद हूँ, अर्थात सभी वस्तुओं को, सभी उनको जो सृष्टि में जितनी भी चीज़ें हैं उनको जानने वाला हूँ, मैं अग्नि हूँ।
इस पूरी सृष्टि में भी व्याप्त हूँ। तो यक्ष कहते हैं कि आपका ये जो परिचय है, आप क्या कर सकते हैं? तो कहते हैं कि मैं, मैं पृथ्वी पर जितनी भी चीज़ें हैं मैं उन सबको भस्म कर सकता हूँ। कहते हैं अच्छा, तो ये एक तिनका है, इसको आप भस्म करके दिखाइए। तो अग्निदेव अपनी पूरी सामर्थ्य से उसे भस्म करने की चेष्टा करते हैं, लेकिन नहीं कर पाते, वो निराश होकर वापस आ जाते हैं। आ, उसके बाद इंद्र उनसे पूछते हैं कि उन्होंने अपना परिचय दिया, उन्होंने कहा नहीं मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ है, जो उनके साथ घटित हुआ वो सब इंद्र को बता देते हैं। उसके बाद इंद्र जो है आ, वायुदेव को वहाँ भेजते हैं और कहते हैं कि आप जाके वहाँ पता करिए कि वो व्यक्ति कौन है। वायुदेव भी उसी तरह से जाते हैं, वायुदेव भी परिचय पूछते हैं, यक्ष उनसे परिचय पूछता है कि आप कौन हैं। मातरिश्वा कर कर वायुदेव अपना परिचय बताते हैं कि मैं इस पूरे ब्रह्मांड में बिना आधार के विचरने वाला वायु हूँ और मैं किसी भी चीज़ को उड़ाकर कहीं पर भी ले जा सकता हूँ। तो वो फिर उसके वायु के सामने यक्ष जो हैं वो तिनका रख देते हैं, कहते हैं कि इसको उड़ा के दिखाइए। वायुदेव भी ये नहीं कर पाते, वो भी निराश होकर इंद्र के पास वापस आ जाते हैं। अब इंद्र स्वयं जो है यक्ष के पास जाते हैं, तो जैसे ही इंद्र यक्ष के पास जाते हैं तो इंद्र जो है वहाँ से अंतर्ध्यान हो जाते हैं, अर्थात गायब हो जाते हैं, और उनकी जगह एक देवी आ जाती है जिसका नाम है उमा। इंद्र जो है उमा से पूछते हैं कि हे देवी, ये जो अभी तक यहाँ पर जो व्यक्ति थे, जो देव थे, वो कौन थे, मुझे उनके बारे में जानना है। तो उमा जो देवी हैं वो उनके बारे में पूरी डिटेल से उनके बारे में बताती हैं कि ये ब्रह्म हैं और यही इस सृष्टि का आधार है। आपकी जो सामर्थ्य है, आपकी जो क्षमताएँ हैं, वो सभी इसी ब्रह्म के कारण हैं। आपने जो अभी असुरों को पराजित किया और इस पूरी सृष्टि पर अपना एक छत्र राज स्थापित किया है, वो इसी ब्रह्म की शक्ति के कारण आपने प्राप्त किया है। ये सब जानकर इंद्र जो है वापस आते हैं, बाकी देवताओं को इसके बारे में बताते हैं। तो यहाँ पर जो ये कहानी दी गई है केवल एक कहानी नहीं है, ये एक व्यवहारिक उदाहरण है कि आखिर ये ब्रह्म जो हमारे पास जो सामर्थ्य है, जिसको हम अपनी सामर्थ्य मानकर चलते हैं कि मैंने ये कार्य किया, मैंने ये कार्य किया, मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं ऐसा, आ, मेरे पास इतनी सामर्थ्य है, मेरे पास इतनी शक्ति है, आखिर ये शक्ति किसकी है? ये यहाँ पर बताया गया है कि ये शक्ति ईश्वर की शक्ति है, ब्रह्म की शक्ति है जो हमें मिली है। यहाँ पर हमने देखा कि देवताओं को ये अहंकार था कि वो शक्ति, जिस शक्ति से उन्होंने असुरों को हराया है, पराजित किया है, वो उनकी शक्ति थी। बाद में पता चलता है वो ब्रह्म की शक्ति है। तो यहाँ पर जो हम क्रम देखते हैं कि पहले अग्नि का जाना, फिर वायु का जाना, फिर इंद्र का जाना। तो अग्नि और वायु ने केवल ब्रह्म के बारे में सुना और इंद्र ने ब्रह्म को अच्छी तरह से जाना। इसीलिए हम देखते हैं कि हमारे ग्रंथों में, वैदिक ग्रंथों में सबसे जो महान देव बताया गया है वो इंद्र बताया गया है। पुराणों में इंद्र की अलग-अलग चर्चाएं मिलती हैं, अलग-अलग कहानियां मिलती हैं, ये अलग विषय है एकदम।
लेकिन हमारे वैदिक जो व्याख्यान हैं या वैदिक जो ग्रंथ हैं उनमें इंद्र को सबसे ज्ञानी और सबसे श्रेष्ठ देवता बताया गया है, क्योंकि केवल वही एक ऐसा तत्व था, वो एक वही एक ऐसा देव था जिसने उस यक्ष को जानने की बहुत ज़्यादा उसके अंदर उत्कंठा थी, जानने की इच्छा थी और वो उसके पास गया, उसको जानने की पूरी इच्छा उसने उसको उसको व्यक्त की। और एक गुरु के माध्यम से, उमा कौन थी? उमा एक गुरु के रूप में इंद्र के पास आई और उसने जो है ब्रह्म के बारे में पूरी डिटेल से उसे बताया कि यहाँ पर भी हमें एक उदाहरण द्वारा ये समझाया गया कि हमें भी अपनी शक्ति को पहचानने के लिए जानना है कि इस शक्ति का सोर्स क्या है और उस सोर्स को अच्छी तरह से जानना और समझना है और फिर उसी सोर्स में डिसॉल्व हो जाना है, घुल मिल जाना है। तो हमारी शक्तियों का सोर्स कौन है? ईश्वर है, वो ब्रह्म है। हमें उसे जानना है और उसी में ही विलीन हो जाना है। इस उपनिषद का जो ये व्याख्यान है ये पूरी तरह से व्यवहारिक है और पालनीय भी है। इसी तरह से अगर हम अपने जीवन में अपनी शक्ति के सोर्स को पहचाने, जाने और उसमें घुल मिल जाएं तो हम अदम्य शक्तियों का स्वामी बन सकते हैं। आगे हम चर्चा करते हैं कठोपनिषद पर। कठोपनिषद यजुर्वेद की कठ शाखा के अंतर्गत आता है, इसीलिए इसका नाम कठोपनिषद पड़ा है। इसमें कुल दो अध्याय हैं। दो अध्यायों में इसके तीन तीन वल्ली अर्थात सब सेक्शंस हैं। दो अध्यायों के तीन तीन और अलग अलग सेक्शन हैं। इसमें जो मुख्य विषय हैं ये वो योग की परिभाषा है, आत्मा की प्रकृति और आत्मबोध का महत्व। इन तीन विषयों पर हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे योग की परिभाषा पर। केनो कठोपनिषद में योग की क्या परिभाषा बताई गई। सबसे पहले हम कठोपनिषद के बारे में थोड़ा सा परिचय और ले लेते हैं कि कठोपनिषद है क्या। कठोपनिषद जो है वो एक कहानी है, उसके पीछे का एक बहुत अच्छा एक वृत्तांत हमें मिलता है कि एक बार एक ऋषि थे वाजश्रवा ऋषि, उन्होंने एक बहुत बड़ा यज्ञ करवाया और उस यज्ञ को करवाने के बाद जैसे परंपरा थी कि यज्ञ करवाने के बाद जैसे हम भी अपने घर में कोई धार्मिक या कोई भी अनुष्ठान करते हैं या कोई भी फंक्शन करते हैं तो फंक्शन के बाद हम क्या करते हैं, कुछ चीज़ें हम गिफ्ट करते हैं अलग-अलग लोगों को, अपने जो हमारे मित्र हैं या फिर हमारे साथ जिन्होंने मिलकर काम किया उनको हम कुछ गिफ्ट्स देते हैं। तो इसी तरह से पहले भी एक परंपरा थी कि आप अगर बहुत बड़ा यज्ञ कर रहे हैं तो आप गायों को दान देंगे। तो इसी तरह से वाजश्रवा एक ऋषि हुए जिन्होंने बहुत बड़ा यज्ञ संपन्न किया। उस यज्ञ के बाद वो अपनी गायों को दान करना चाह रहे थे तो ब्राह्मणों को उन्होंने बुलाया और गायों को दान करना चाहा। तो उन्होंने ऐसी गायों को दान कर रहा करने के लिए अलग किया, छांटा अपने अपना जो उनका गायों का गौशाला थी, जो गाय बहुत ही बीमार थी और कमज़ोर गाय थी, जो दूध नहीं देती थी और किसी उनके किसी काम की नहीं थी, उन्होंने उनको अलग कर लिया और ऋषियों को, ब्राह्मण को दान करना चाहा। ये सब उनका उनका पुत्र ये सब देख रहा था, जिसका नाम था नचिकेता। नचिकेता ने ये सब देखा और बड़ा ही नाराज हुआ। वो अपने पिता के पास गया। उन्होंने कहा कि पिता, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं कि ये जो गाय हैं इनको आप दान दे रहे हैं, जो कि किसी काम की नहीं है, कमज़ोर गाय हैं, दूध भी नहीं देती, इन गायों को आप क्यों दान कर रहे हैं? जो हृष्ट-पुष्ट गाय हैं जो दूध देती हैं उन गायों को दान कीजिए। इस पर उनके पिता जो वाजश्रवा ऋषि थे वो नाराज हो जाते हैं और पुत्र को जाने के लिए कहते हैं, लेकिन पुत्र नहीं जाता, बार बार प्रश्न करता है। तो अंत में जो है नचिकेता अपने पिता से प्रश्न करता है कि आप मुझे किसे दान देंगे? तो पिता क्रोध में आकर कह देते हैं मैं तुझे यम को दान दूंगा। और ये बात सुनकर नचिकेता निकल जाते हैं यम की खोज में कि यम कौन है, क्या है, कहाँ मुझे मिलेगा। तो तीन दिन तक यम को खोजते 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 उनको तीन दिन बीत जाते हैं। यम उन्हें मिलता है, यम उनके पास आता है, उन नचिकेता से प्रश्न करता है। तो वो जो नचिकेता और यम का जो संवाद है वही ये कठोपनिषद है। तो इसमें सबसे पहले जब यम और नचिकेता आपस में मिलते हैं तो यमराज जो हैं, यम जो कहते हैं नचिकेता से कि तुमने तीन दिन तक मुझे खोजा, तीन दिन तक जो परिश्रम किया उसके बदले में मैं तुम्हें तीन वरदान देता हूँ, कोई भी तीन वरदान मांग लीजिए। तो सबसे पहले जो नचिकेता हैं वो मांगते हैं कि मेरे पिता का जो मेरे पे क्रोध है वो शांत हो जाए, मेरे पिता ने जो मेरे पे क्रोध किया था और मैं अब घर वापस जाऊं जब, तो उनका क्रोध जो है वो शांत रहे, मेरे पिता प्रसन्न रहें। ये एक पहला वरदान मांगा। या ये जो यमराज थे, यम थे, उन्होंने वो वरदान आसानी से दे दिया। उसके बाद उन्होंने दूसरा वरदान मांगा नचिकेता ने कि मुझे स्वर्ग को प्राप्त करने वाली जो विद्या है, अग्नि विद्या, उसका ज्ञान चाहिए। तो इस पर थोड़ा सा यम सकुचाए, लेकिन फिर भी उन्होंने उस ज्ञान को भी पूरी तरह से उनको दिया। उन्होंने बताया कि ये जो अग्नि है ये क्या है, ये माता पिता और गुरु, तीन इसकी शिखाएं हैं, तीन तरह की अग्नि होती है, जिसमें कि माता पिता और गुरु आचार्य, इनका जो ऋण है इसको उतारा जाता है, मातृ ऋण, पितृ ऋण और गुरु ऋण, तो आचार्य ऋण। तो इनको जो जानने और इनको, इन ऋणों को जो समाप्त करने की जो विद्या है वो अग्नि विद्या है। अगर कोई व्यक्ति माता पिता और गुरु का ऋण पूर्ण कर ले, ऋण को चुका दे, तो उसे जो है स्वर्ग की प्राप्ति होती है। इसके बाद जो अंतिम प्रश्न था नचिकेता का था, वो था मृत्यु का ज्ञान, कि हे यम मुझे मृत्यु का ज्ञान दीजिए। इस पर यम नचिकेता को बहुत सारा राज्य और बहुत सारा धन वैभव देने का प्रलोभन देते हैं कि ये प्रश्न मत मुझसे पूछो कि यम मृत्यु क्या है और मृत्यु के बाद क्या होता है, ये प्रश्न आप मुझसे मत पूछो नचिकेता। आप चाहे तो मुझसे धन ले लो, वैभव ले लो, राज्य ले लो, इस पृथ्वी का साम्राज्य ले लो, लेकिन ये प्रश्न मुझसे मत पूछो कि मृत्यु और मृत्यु के बाद क्या होता है। लेकिन नचिकेता अपने हट पर बने रहे। नचिकेता के हट को देखते हुए फिर यमराज ने यम नचिकेता को मृत्यु का ज्ञान दिया। तो मृत्यु के ज्ञान में वो बताते हैं कि सबसे पहले उन्होंने जो बताया है वो बताया है कि योग की परिभाषा वहाँ पर एक उन्होंने बताई है कि जब हमारी समस्त इंद्रियाँ और मन आपस में मिलकर आत्मा में विलीन हो जाते हैं। अभी हमने पिछले उपनिषद में जो हमने बात करी उसी बात को इन्होंने आगे बढ़ाया है। हमने पिछले उपनिषद में बात करी थी कि इंद्रिय और मन की हमने बात करी थी। यहाँ पर उन्होंने उन्होंने यमराज का जो और यक्ष और यमराज और नचिकेता का जो ये संवाद है, इसमें वही बात आगे बढ़ते हुए चल रही है कि जब इंद्रियाँ और मन आत्मा में विलीन हो जाते हैं तो वो जो विलीन अवस्था है वो योग की अवस्था है। जब हमारा मन और हमारी जो इंद्रियाँ हैं वो एक जैसा कार्य करने लग जाती हैं। हमारा मन और हमारी इंद्रियाँ आपस में कोऑर्डिनेट नहीं कर पाती सही ढंग से। हमारा मन कुछ और चाह रहा है, हमारी इंद्रियाँ कुछ और करना चाह रही हैं। ये जो कन्फ्यूज़न है मन और इंद्रियों के आपस में, यही हमें गलत कार्य के लिए प्रेरित करता है। यही हमें हमारे भीतर मन में, हम मन से अगर देखें तो हम मन से कभी भी कुछ गलत नहीं करना चाहते, लेकिन हमारी इंद्रियाँ, हमारा जो बाहरी व्यवहार है वो हमें गलत करने के लिए प्रेरित करता है। लेकिन जब हमारा मन और हमारी इंद्रियाँ आपस में एक जैसा कार्य, एक जैसा संबंध बना लेती हैं तो हम विकास की ओर उन्मुख हो जाते हैं। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि मन और इंद्रियाँ जब आत्मा में विलीन हो जाती हैं, आत्मा में आत्मा में हमने पहले भी ये चर्चा की, आत्मा क्या है? आत्मा परिशुद्ध, एकदम पूरी तरह से शुद्ध एक तत्व है। जब मन और आत्मा आपस में मिल जाते हैं, मिलकर आत्मा में विलीन हो जाते हैं, अर्थात वो भी उतने ही शुद्ध हो जाते हैं जितने की आत्मा है, तो उस अवस्था को योग की अवस्था की गई। जब हमारे विचार और हमारे कर्म बहुत ही शुद्ध हो जाते हैं, आत्म तत्व की तरह निष्पाप हो जाते हैं, तो उस अवस्था को योग कहा गया है। इसमें फिर आगे चर्चा की गई है, जब यम ने नचिकेता से कहा कि मन और इंद्रियाँ आत्मा में विलीन करनी है, तो नचिकेता के मन में एक स्वाभाविक प्रश्न उठा कि ये आत्मा क्या है। तो उसने आत्म तत्व को जानना चाहा, उसने पूछा ये आत्म तत्व क्या है। तो यमराज ने फिर बताया कि आत्म तत्व क्या है। तो आत्म तत्व के बारे में कहते हैं, अजो नित्यः शाश्वतो अयम पुराणो न हन्यते हन्यमाने शरीर, अर्थात अज है, अजन्मा है। फिर कहते हैं नित्य है, शाश्वत है और पुराण। नित्य हमेशा रहने वाला है, शाश्वत पूरी सम, जो सृष्टि है उसमें व्याप्त है और क्या है, पुराणों है, बहुत पुराना है। वो कहते हैं न हन्यते हन्यमाने शरीर, अर्थात शरीर के नष्ट होना हो जाने पर भी जो नष्ट नहीं होता वो आत्मा है। आगे कहते हैं वो नायम हंति न हन्यते, वो आत्मा ना तो मरता है और ना किसी को मारता है। हम गीता में भी बिल्कुल यही सेंटेंस, बिल्कुल यही बात हम गीता में भी देखते हैं कि गीता में भी जब अर्जुन को भगवान श्री कृष्ण युद्ध के लिए प्रेरित कर रहे हैं तो वहाँ पर भी वो यही कह रहे हैं कि इस आत्मा को ना तो मारा जा सकता है, ना तो ये आत्मा मरता है, ना किसी को मारता है। नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावक न चैनम क्लेदन्त्यापो न शोष्यति मारुतः। यही चीज यहाँ पर भी यमराज जो है नचिकेता को बता रहे हैं। उसके बाद आत्मबोध का क्या महत्व, वो अब जब आत्मा के बारे में नचिकेता ने जान लिया तो उसके बाद वो कहते हैं कि ये आत्मबोध को जानने से क्या फायदा होगा, क्या इसका लाभ क्या होगा। तो आत्मा को जानने से क्या लाभ होगा, तो उसके विषय में यमराज कहते हैं कि जो हमारी इंद्रियां हैं उनमें सबसे श्रेष्ठ क्या है, इंद्रियों से श्रेष्ठ हमारा मन है, और मन से श्रेष्ठ क्या है, हमारी बुद्धि है, और बुद्धि से श्रेष्ठ क्या है, आत्मा है। उस आत्मा के द्वारा जब हम आ, हमें आत्मा का बोध हो जाता है, हमें आत्मा का ज्ञान हो जाता है, तब हम किसको जान सकते हैं, तब हम ब्रह्म को जान सकते हैं। ब्रह्म क्या है, आत्मा किससे उत्पन्न हुआ है, उस ब्रह्म से ही उत्पन्न हुआ है। हमने एक पिछले अपने लेक्चर में एक चर्चा की थी कि ब्रह्म क्या है, ब्रह्म एक ज्वाला है जो बहुत भयंकर एक अग्नि जल रही है, उसमें से जो छोटी-छोटी चिंगारियां हम देखते हैं कि छिटकती हैं, चिंगारियां उठती हैं, वो आत्माएं हैं। अब दोनों की क्वालिटी एक है, दोनों ज्वलनशील हैं। एक छोटी सी चिंगारी भी उतनी ही ज्वलनशील है जितनी कि एक बहुत बड़ी ज्वाला, लेकिन दोनों की क्षमताएं अलग हैं, एक बहुत छोटी है, एक बहुत बड़ी ज्वाला है। तो वो जो छोटी सी ज्वाला है, हमें उसे इतना विकसित करना है कि वो उस प्रखर ज्वाला में विलीन हो जाए या उस प्रखर ज्वाला के आ, समकक्ष हो जाए। तो समकक्ष तो नहीं किया जा सकता है कि उस प्रखर ज्वाला को उतना बना दिया जाए। हम क्या करते हैं कि हम उस चिंगारी को वापस उस ज्वाला में डिसॉल्व मिलाना चाहते हैं। तो ये जो आत्मा का, आत्मभाव का जो महत्व वो यही है कि जब हम अपनी इंद्रियों के द्वारा अपने मन को जान लेते हैं और मन के द्वारा आत्मा को जान लेते हैं, तो आत्मा के जानने के बाद ही हम सीधे तब जाके हम ब्रह्म, हम इंद्रियों या मन से आत्मा ब्रह्म को नहीं जान सकते। हम किससे जानेंगे ब्रह्म को? आत्मा के द्वारा। तो सबसे पहले हमें अपने इंद्रियों के बारे में जानना है, उसके बाद हमें अपने मन के बारे में जानना है और उसके बाद हमें आत्मा के बारे में जानना है। जब हम आत्म तत्व को जान लेंगे, अपने आत्म तत्व को जान लेंगे, तो उसी की गुणों से ओतप्रोत या उसी के गुणों को जैसा जो ब्रह्म है उसको भी हम जान सकते हैं। ये सब चर्चाएं इस उपनिषद में की गई हैं। यही यहाँ पर इसका जो योग का पक्ष है वो यही है कि अपने इंद्रियों और मन को जानना। इंद्रियां और मन को अगर आप जान पाए तो आप आगे जो आत्म तत्व है या ब्रह्म तत्व है उसको जान सकेंगे।
अगले उपनिषद पे आते हैं। अगला उपनिषद है प्रश्नोपनिषद। प्रश्नोपनिषद अथर्ववेद की पिप्पलाद शाखा का ब्राह्मण भाग के अंतर्गत आता है। इसमें कुल छह प्रश्न अर्थात छह अध्याय हैं। सबसे पहले हम इस पे नाम पे चर्चा करेंगे। प्रश्नोपनिषद इसे इसलिए कहा गया है क्योंकि इसमें एक ऋषि हैं पिप्पलाद, उनके पास छह ऋषि आते हैं और छह तरह के प्रश्न पूछते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न पूछे गए हैं, प्रश्नों का जो महत्व है वो बढ़ गया है, इसलिए इस उपनिषद का नाम प्रश्नोपनिषद पड़ा। इस प्रश्नोपनिषद में हम जिन विषयों पर चर्चा करेंगे वो है प्राण और रई की अवधारणा, पंच प्राणों की अवधारणा, और उन छह प्रश्नों को भी हम जानते हुए चलेंगे कि वो छह ऋषि कौन थे और उन्होंने कौन कौन से प्रश्न करे। तो सबसे पहले हम जानते हैं प्राण और रई के बारे में। प्राण क्या है और रई क्या है, हमने पहले जो चर्चाएँ की पिछले उपनिषदों में चर्चा की, उसी क्रम में इसमें पूछा गया है कि ये प्राण और रई क्या है। प्राण क्या है? प्राण सूर्य है और रई क्या है? चंद्रमा। इस सृष्टि में जो हमारे शरीर जो चल रहे हैं वो किसके कारण चल रहे हैं? प्राण, ऊर्जा के द्वारा। ये ऊर्जा क्या है? ये ऊर्जा है सूर्य। ये जो सूर्य दिखाई देता है यहाँ पर, ये भौतिक सूर्य या भौतिक चंद्र की बात नहीं कही गई है, यहाँ पर ऊर्जा की बात कही कि जो हमें ऊर्जा मिलती है, यहाँ ये सूर्य जो है रिप्रेजेंट कर रहा है उस ऊर्जा को। तो ये जो ऊर्जा हमें मिलती है ये किससे मिल रही है? ये सूर्य की ऊर्जा है, ये सूर्य है। तो जो हमारा जो प्राण है, जो हमारे शरीर में जो ऊर्जा है वो सूर्य है। और रई क्या है? ये जो स्थूल देह है, ये जो संपूर्ण शरीर सृष्टि में जो कुछ दिखाई दे रहा है ये रई है, अर्थात ये चंद्रमा है। ये भौतिक तत्व जो है ये पूरा चंद्रमा है। तो इस तरह से यहाँ पर प्राण और रई की चर्चा की गई। उसके बाद चर्चा की गई पंच प्राणों की। प्राण, प्राण, अपान, समान, व्यान और उदान, इन पाँच प्राणों की चर्चा की गई और उनको बताया गया है कि हमारा कौन सा प्राण कहाँ पर रहता है। जिस तरह से हम सबसे पहले चर्चा करें प्राण कहाँ है, हमारे वक्ष स्थल पर प्राण निवास करता है। अपान हमारे कुक्षि प्रदेश में निवास करता है। समान जो है हमारे जो शरीर है उसमें जो अन्न रस हैं वो पूरे शरीर में अन्न रसों को ले जाता है। व्यान क्या करता है? व्यान हमारी समस्त नाड़ियों में व्याप्त है। यहाँ पर बहत्तर करोड़ नाड़ियों की चर्चा जो है इस उपनिषद में की गई है। और उदान क्या है? उदान ऊर्ध्वगामी है। हमें हमारे जो कर्म हैं, कर्म के जो संस्कार हैं, उनके अनुसार वो हमें स्वर्गलोक, मृत्युलोक या पाताल लोक या नरकलोक में भेजता है। अब आते हैं हम छह प्रश्नों पर कि आखिर ये छह ऋषि कौन थे, इनके छह प्रश्न कौन थे। तो सबसे पहले पिप्पलाद ऋषि के पास कबंधी ऋषि आए। उन्होंने प्रश्न किया कि ये जो प्रजा है या जो ये जो मनुष्य लोक है, इसमें जो मनुष्यों का समुदाय है, ये किसके द्वारा उत्पन्न हुआ। तो यहाँ पर पिप्पलाद ऋषि जो चर्चा करते हैं उसमें उसका उत्तर देते हैं प्राण और रई, जिसकी अभी हमने जिस पर हमने चर्चा की अभी कि सूर्य और चंद्रमा से ये पूरी सृष्टि उत्पन्न हुई है। उसके बाद भार्गव ऋषि आते हैं। भार्गव ऋषि कहते हैं कि ये जो प्रजा के आधारभूत कौन कौन से देवता हैं। तो पिप्पलाद ऋषि इसका उत्तर देते हैं कि पाँच महाभूत जो हैं वो कर्मेंद्रियाँ और ज्ञानेंद्रियाँ और अंतःकरण, पाँच महाभूत अग्नि, पृथ्वी, जल, आकाश और वायु, ये पांच कर्मेंद्रियां, पांच ज्ञानेंद्रियां और हमारे तीन अंतःकरण, ये जो हैं इनका आधारभूत हैं। उसके बाद कौशल्य ऋषि आते हैं। कौशल्य ऋषि पूछते हैं कि प्राण की उत्पत्ति, स्थिति और लय किसमें होती है। पिप्पलाद ऋषि उत्तर देते हैं कि आत्मा के द्वारा ये उत्पन्न होते हैं, इस सृष्टि में विचरते हैं और उसमें ही आत्मा में ही लय हो जाते हैं। उसके बाद सौर्यानी ऋषि पूछते हैं कि सुषुप्ति में कौन जागता है और कौन सोता है। पिप्पलाद ऋषि उत्तर देते हैं सुषुप्ति में इंद्रियां सोती हैं और प्राण जागता है। सत्यकाम ऋषि पूछते हैं कि ओंकार उपासना से किस लोक की प्राप्ति होती है। तो पिप्पलाद ऋषि उत्तर देते हैं कि ओंकार उपासना से ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है। फिर सुकेशा एक ऋषि हुए, उन्होंने पूछा कि सोलह कलाओं वाला पुरुष कौन है। तो वो बताते हैं सोलह कलाओं वाला पुरुष, ये जो आ, हमारा जो शरीर है, ये जो शरीर उत्पन्न हुआ है, यही सोलह कलाओं वाला पुरुष है और यही उस विराट जो पुरुष जिसकी हमने कल्पना की है, ब्रह्म की कल्पना की है, वही इसमें निवास कर रहा है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये जो संपूर्ण जगत है, ये जो पूरी सृष्टि है जिसकी वहाँ चर्चा की गई है, इसकी चर्चा इस मनुष्य शरीर में की गई है। और इस मनुष्य शरीर को इतना उन्नत और इतना विकसित करना है कि वो जो उस परम पुरुष की अवधारणा जो की गई है उसमें वो मिल जाए। तो ये योग की चर्चा यहाँ पर हमें उपनिषद मिलती है। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
और इसी के साथ हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. Satendra Dutt Amoli जी का। मित्रों, आज हमने चार उपनिषदों पर विशेष रूप से चर्चा की, ईश, कैन, कठ प्रश्न और जितने भी बाकी के बचे हुए उपनिषद हैं जिनकी चर्चा हमने शुरुआत में की थी कि हम दस उपनिषदों पर चर्चा करेंगे, तो बताना चाहेंगे बाकी के छह उपनिषद हम कल के लेक्चर में ज़रूर सम्मिलित करेंगे, चर्चा करेंगे उन उपनिषदों के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार योग की चर्चा की गई है इन उपनिषदों में। तो मित्रों, हम यही चाहेंगे कि आप इस लेक्चर को पुनः देखें जब ये यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगा। उसके उपरांत अपनी प्रतिक्रियाएं हमसे ज़रूर साझा करें। हमारी मेल आईडी है info dot C C at the rate N I C dot in. आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। नमस्कार।
धन्यवाद।